अगर आप भी क्लास नाइन्थ या 11th में फेल हो गए हो तो ये दोनों ही क्लास आपको दोबारा नहीं करनी, आप सीधे 10th या 12th पास कर सकते हो एनएस बोर्ड से और अपना साल बचा सकते हो, वो भी गारंटेड। आज की इस वीडियो में आपको इस गुड न्यूज़ के बारे में बताने वाला हूं जो कि इस नोटिफिकेशन में बताया गया है। इस वीडियो को आप एंड तक जरूर देखना ताकि आपका पूरा प्रोसीजर समझ में आए कि आप एनएस बोर्ड में एडमिशन लेकर आसानी से पास हो जाओ। मैं मनीष वर्मा, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पे। CBSE या तमाम बोर्ड्स का नाइन्थ और 11th क्लास का रिजल्ट डिक्लेयर किया गया, जिसमें काफ़ी सारे स्टूडेंट्स की कंपार्टमेंट आ गई या लाखों स्टूडेंट्स फेल हो गए। आखिर ऐसे स्टूडेंट्स क्या कर सकते हैं, क्योंकि घर वालों के ताने अलग मिलेंगे, समाज के लोग भी नहीं छोड़ते हैं, उनको ये महसूस भी नहीं होता कि आखिर उन पे क्या बीत रही होगी। मैं आपको बताने जा रहा हूँ ऐसा तरीका जिससे आप एनएस बोर्ड के अंदर एडमिशन लेकर गारंटेड पास हो सकते हो 10th और 12th में। पूरा प्रोसीजर। सबसे पहले आपको टेंशन बिल्कुल भी नहीं लेना। 9th और 11th क्लास में फेल हो जाना या कंपार्टमेंट आ जाने से आपकी ज़िंदगी नहीं रुक जाती। कई सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो कॉल या व्हाट्सअप करके हमें बताते हैं सर हम बहुत ज़्यादा पैनिक में हैं, घर वाले बहुत टॉर्चर कर रहे हैं। तो आप इसकी टेंशन बिल्कुल मत लीजिए। कि एनआईओएस बोर्ड क्या है आपको इसके बारे में पता होना चाहिए। एनआईओएस बोर्ड जिसको 1989 में भारत सरकार के द्वारा बनाया गया था, जिसका नाम है national institute of open schooling. ये ओपन स्कूलिंग है, यहाँ पे आपको रेगुलर स्कूल नहीं जाना होता, जैसे CBSE या तमाम बोर्ड्स में जाना होता है। इसमें आपको घर पे रहकर ही पढ़ाई करनी होती है और आपको सिर्फ एग्जाम देने जाना होता है। आसानी से इसमें पास हो जाते हैं। भारत सरकार का बोर्ड है, इसकी सभी जगह मान्यता है, चाहे गवर्नमेंट जॉब, प्राइवेट जॉब, सभी जगह। इसमें लाखों स्टूडेंट्स एवरी ईयर एडमिशन लेते हैं और वो आसानी से पास भी हो जाते हैं, क्योंकि जो एग्जाम में क्वेश्चन आने वाले हैं आपको प्रॉपर गाइडेंस हम आपको प्रोवाइड करते हैं और आसानी से आपको पास करवाते हैं। एनएस बोर्ड का जो हेड ऑफिस है ये नोएडा सेक्टर 62 में है। बाकी सभी स्टेट के अंदर इसका एक रीजनल सेंटर होता है और स्टडी सेंटर होता है, जहां से स्टूडेंट जाके एडमिशन भी ले सकते हैं। बट इसका एडमिशन पूरे तरीके से ऑनलाइन होता है। ये मैडम सरोज शर्मा जी हैं जो एनएस बोर्ड के चेयरपर्सन यानी कि चीफ हैं, यही सारे रूल्स वगैरह बनाते हैं और result department, evaluation department and examination department के जो मेंबर्स होते हैं वो सभी क्वेश्चन पेपर प्रिपेयर करते हैं। तो मेरा काम होता है आप सभी को ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन देना, एनएस बोर्ड के अंदर एडमिशन करवा के आपको गारंटेड पास करवाना। चलिए अब हम समझते हैं आखिर एनएस बोर्ड के अंदर एडमिशन लेने का पूरा प्रोसीजर क्या है। एनएस बोर्ड के अंदर एडमिशन टोटली ऑनलाइन होता है, जो कि आप एनएस बोर्ड की वेबसाइट से भी जाकर ले सकते हो। बट एडमिशन ले लेने से ही काम नहीं चलता, आपको पास भी होना है। सबसे पहले अगर आप अभी एडमिशन लेते हो तो आपका एग्जाम अप्रैल 2024 में होगा और एडमिशन लेने की जो लास्ट डेट है वो 31 जुलाई है। 31 जुलाई के बाद अगर आप एडमिशन लेते हो 15 सितंबर तक, तो आप सभी को लेट फीस देना होगा जो कि सेवन हंड्रेड रुपीज़ लगती है। तो 31 जुलाई तक आप बिना लेट फीस के एडमिशन ले सकते हो। 10th और 12th का दोनों का अलग अलग प्रोसीजर है। अगर आप 10th क्लास में एडमिशन लेना चाहते हो तो आपके क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे ये आपको बता देता हूँ मैं। सबसे पहले आपका प्रीवियस मार्कशीट, पास 9th क्लास का फेल्ड मार्कशीट हो या 8th क्लास का कोई मार्कशीट हो, 7th का मार्कशीट हो या मार्कशीट हो या ना हो फिर भी चलेगा, आपका 10th क्लास के अंदर एडमिशन हो जाएगा। एंड आपको आधार कार्ड, फोटो और सिग्नेचर, ये चार डॉक्यूमेंट्स लगेगा। आपका 10th क्लास के अंदर अभी एडमिशन होगा और अप्रैल 2024 में आपका एग्जाम होगा। सेम इसी तरीके से जब 12th की बात करते हैं, आपको 10th क्लास का marksheet, Aadhaar card, photo, and signature, ये चार चीज़ आपको सेंड करना है दिए गए इस हेल्पलाइन नंबर पे। जैसे आप एनएस बोर्ड का एडमिशन ले लेते हो, आपको पास होने के बाद ये ओरिजिनल सर्टिफिकेट दिया जाता है, जिसमें आपको टोटल फाइव सब्जेक्ट चूज करना होता है। एनएस बोर्ड का एक रीजनल सेंटर स्टेट के कैपिटल में बनाया जाता है, जिससे कि जो कम्युनिकेशन है वो बना रहे। एडमिशन करने का इसका जो प्रोसीजर है, सबसे पहले इसमें रजिस्ट्रेशन किया जाता है, देन आपको स्टडी सेंटर अलॉट किया जाता है, जहाँ से आपको बुक्स वगैरह मिलती है और एग्जामिनेशन के टाइम पे आप सभी का एडमिट कार्ड आता है। इससे पहले जब हम आपका एडमिशन करते हैं उस टाइम पे जो आपसे डॉक्यूमेंट्स लिया जाता है वो सबमिट करवाया जाता है और आपका डॉक्यूमेंट्स पूरा वेरिफिकेशन हो जाता है। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाने का काम पूरा हमारा होता है, ये सब कुछ हम आपको करवा के देते हैं। इससे आपका डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई हो जाता है, एडमिशन कंफर्म हो जाने के बाद आप सभी को आई कार्ड मिलता है और इस आई कार्ड के नीचे यहाँ पे स्टडी सेंटर का नाम लिखा होता है, जहाँ से आप सभी को बुक्स वगैरह मिलती है। अगर आप अभी एडमिशन लेते हो तो अप्रैल 2024 में आपका एग्जाम होगा, मार्च में आपका प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन होगा और दिसंबर और जनवरी में आप सभी के असाइनमेंट सबमिट करवाए जाएंगे और इन तीनों के मार्क्स आपको मिलेंगे। आपके एग्जामिनेशन से पहले इस तरीके से हॉल टिकट आता है जिसके ऊपर एग्जाम सेंटर का नाम लिखा होता है। इसी एग्जामिनेशन सेंटर पे आप सभी को एग्जाम देने जाना होता है, जो कि आपके घर के आसपास नहीं होता है, चाहे गवर्नमेंट स्कूल हो, प्राइवेट स्कूल हो, केवी स्कूल हो, उसी में आपको जाना होता है। जैसे आपका एडमिशन हो जाता है, एडमिशन होने के बाद आपको बुक्स, आपको I card, hall ticket, assignment, solve practical, ये सब कुछ हम प्रोवाइड करवाते हैं। आपको सबसे पहले सिलेबस बताते हैं और जो आपने अभी तक पढ़ाई कर रखी है आपका वो सारा काम आएगा एंड आपको इसी सिलेबस में से इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बताया जाता है, नोट्स, क्लासेस, डाउट क्लासेस देकर आपको फाइनली वो क्वेश्चंस बता दिया जाता है जो आपके एग्जाम्स में आने वाला है और आप इजीली पास हो जाते हो। अब फाइनली हम बात करते हैं फीस स्ट्रक्चर क्या है। एनएच बोर्ड के 10th या 12th में आप एडमिशन लोगे तो किसी का सब्जेक्ट अलग होता है और हम आपको बताएंगे वो आसान सब्जेक्ट। अगर आप 9th क्लास के किसी ऐसे सब्जेक्ट में फेल हो जो आपको बिल्कुल पसंद नहीं है तो आप उस सब्जेक्ट को चेंज भी कर सकते हो और एनएच बोर्ड के अंदर ये सबसे बड़ा फीचर है और आप आसानी से पास भी हो सकते हो। चलिए अब हम बात करते हैं फीस स्ट्रक्चर का। इसका जो फीस स्ट्रक्चर है इसके अंदर ये सारे फी इंक्लूड है। 10th और 12th की जो फीस है वो अलग अलग है। तो जैसे आप हेल्पलाइन नंबर पर कांटेक्ट करोगे तो टीम आपको सारी जानकारी दे देगी। उस फीस के अंदर ये सारी चीज़ें इंक्लूड हैं, जैसे कि रजिस्ट्रेशन फीस हो गई, examination fees, date booking, marksheet, classes, chapter notes, important question, doubt classes, finally guaranteed pass. इसी में हम आपको Solved TMA देंगे, यानी कि असाइनमेंट देंगे और सोल्ड करके हम आपको प्रैक्टिकल देंगे। ये सब काम हमारा होता है, ये सब कुछ हम आपको प्रोवाइड करेंगे। आपको सिर्फ सेंटर पे जाना है एग्जाम देने के लिए और जो हम बताएंगे सिर्फ वही लिख कर आ जाना है। आपकी पास की गारंटी पूरी हमारी है। हमारे गाइडेंस में ही आपका पूरा प्रिपरेशन करवाया जाएगा। आप पढ़ते हो बट समझ में नहीं आता, भूल जाते हो, बहुत साल हो गए पढ़े हुए, बहुत टाइम हो गए पढ़े हुए, या चीज़ें समझ में नहीं आती, इन सब का सॉल्यूशन हम आपको बताएंगे। दिए गए इस हेल्पलाइन नंबर पे आप कांटेक्ट कर सकते हो, ये हमारा ऑफिस का टाइमिंग है। आप व्हाट्सअप कर सकते हो या कॉल कर सकते हो और जल्द से जल्द अपने एडमिशन कंफर्म करवा सकते हो। टाइम बहुत कम है, लाखों की संख्या में बच्चे फेल हो गए हैं, बहुत ज़्यादा कॉल्स वगैरह आ रहे हैं। अगर आप देखोगे तो कई सारे स्टूडेंट्स हमारे यहाँ से पास हुए हैं, आप उनके यहाँ पे फीडबैक देख सकते हो। ऐसा नहीं कि एनएस बोर्ड के अंदर बच्चों को परसेंटेज नहीं आते, अच्छे अच्छे परसेंटेज आए हैं, एट्टी परसेंटेज आए हैं, कई को नाइन्टी नाइन्टी यहाँ पे परसेंटेज आते हैं। आप बच्चों के यहाँ फीडबैक भी यहाँ पे देख सकते हो। जो भी स्टूडेंट्स यहाँ से पास होकर जाते हैं वो हायर एजुकेशन के अंदर एडमिशन भी ले सकते हैं और अपना ईयर बचाकर करियर में या जॉब में, private job, Indian army, police, सभी जगह वो इसको यूज़ भी कर सकते हैं जो एनएस बोर्ड का मार्कशीट है। तो दिए गए इस नंबर पे व्हाट्सअप कीजिए। 9th और 11th में फेल हो जाने के बाद आपको बिल्कुल भी निराश नहीं होना है, आप सीधे 10th और 12th पास हो सकते हो एनएस बोर्ड के थ्रू, वो भी गारंटेड। इस वीडियो को सभी जगह शेयर करें। मैं मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो के अंदर। अपना प्यार बनाए रखना। ये वीडियो कैसे लगी नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में बताना। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर ऑन कर लेना। जय हिंद, जय भारत।